किसानों का आरोप है कि मध्य प्रदेश की Kamalnath सरकार ने किसानों के साथ धान खरीदी में भेदभाव किया है। पहले तो 15 दिन देरी से धान की खरीदी शुरू करवाई गई, फिर असमय बारिश के कारण धान की खरीदी बंद रही, फिर बारदाने के अभाव में समय बीत गया। इन सब के बावजूद भी शासन द्वारा निर्धारित 20 जनवरी को धान की खरीदी बंद कर दी गई, जबकि 19 एवं 20 जनवरी को पूरे दिन धान खरीदी पोर्टल बंद रहा। इन सबसे नाराज किसानों ने आंदोलन शुरू कर दिया है।
Kamalnath सरकार के खिलाफ किसानों ने ताल ठोक कर आंदोलन शुरू कर दिया है। किसानों का कहना है कि तमाम आंदोलनों प्रदर्शनों के बाद शासन ने दो दिन 30 और 31 जनवरी को समय बढ़ाकर धान की खरीदी कराई, परंतु रीवा जिले के पांच खरीदी केंद्रों रिमारी, परसिया, रायपुर चाक, अतरेला चाक दो एवं मिसिर गांव के पंजीकृत किसानों की धान खरीद के लिए आज तक कोई समय नहीं दिया गया, जो इन पांचों खरीदी केंद्र के किसानों के साथ सौतेला व्यवहार है। किसान आज भी उक्त खरीदी केंद्र पर अपनी धान रखे खुले आसमान के नीचे इस ठंड में इस उम्मीद के साथ रात दिन बिता रहे हैं कि सरकार की नींद खुल जाएगी और वो धान खरीदेगी।
इतना पीड़ित हो चुके हैं हम लोग, इतना मजबूर हो चुके हैं हम लोग कि दुख बस ये कार्य उठाना पड़ रहा है हम लोगों को। आज 20 तारीख से हर दिन यहाँ आके बैठे हैं, न घर का काम कर रहे हैं न कुछ कर रहे हैं, बस यही आस लगाए हैं कि Kamalnath जी या कि हमारे प्रबंधक जी खरीदी करेंगे, पैसा मिलेगा उससे बच्चों का फीस देंगे, घर का खर्चा चलेगा। अब जब यही हमारा लोगों का रोजगार टूट गया तो अब उससे दुखी हो गए हैं और यदि आगे कुछ नहीं हो पाएगा तो हम लोग आत्मदाह करने के लिए अब मजबूर हैं।
समस्या तो ये पूछिए नहीं कि कितनी है, जितनी सारी समस्या थी सभी हम लोगों के ऊपर आ चुकी है, कोई समस्या अब बाकी नहीं है। इसी धाने से सब काम था। अब जब ये धाने की खरीदी नहीं होगी तो अब किसी भी प्रकार की समस्या बाकी नहीं है, हर प्रकार की समस्या आ गई है।
शासकीय धान उपार्जन केंद्र रिमारी में रखी सैकड़ों किसानों की धान की खरीद न होने की वजह से किसान_परेशान है। प्रशासन ने किसानों की पीड़ा के प्रति अभी तक कोई सकारात्मक पहल नहीं की है। जहां नेताओं के आंदोलन प्रदर्शनों पर शासन द्वारा ज्यादातर खरीद केंद्रों का समय दो दिन बढ़ाकर धान खरीदी गई, वहीं रिमारी सहित पांच किसान केंद्रों का समय नहीं बढ़ाया गया, जिस कारण यहां के किसान बेहद परेशान हैं और केंद्रों पर डेरा डाले हुए हैं। रिमारी खरीद केंद्र के पंजीकृत किसान क्षेत्र के वरिष्ठ समाज सेवी मनोज शुक्ला थक हार कर किसानों के धान की खरीद किए जाने के लिए किसानों के साथ आमरण अनशन पर बैठ गए हैं।
हमारे साथ जो वरिष्ठ समाज सेवी हैं मनोज शुक्ला जी, वो आज से आमरण अनशन पर बैठ चुके हैं। आइए पूरी बात इनसे बात करते हैं। आ, सर, ये जो अनशन आप बैठे हैं तो इन सब बातों को लेकर के आपने कैसे पहले तैयारी की?
जी।
आप अपनी आवाज़ शासन प्रशासन तक पहुंचाए या नहीं? वहां से क्या आश्वासन मिला?
देखिए, पहले जब खरीदी बंद हुई तो उम्मीद थी कि सरकार खरीदेगी, हम किसानों की पीड़ा को महसूस करेगी।
हम्म। नहीं, सबसे पहले पोर्टल बंद हुए तो तब तक तो आधे से अधिक किसानों की धान बची हुई थी कि मतलब आधे किसान भी नहीं बेच पाए थे अपनी धान।
यहाँ आधे से कम किसान बेच पाए हैं रिमारी में और यही हालत अन्य पांच खरीदी केंद्रों की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उम्मीद थी कि सरकार बढ़ाएगी समय और खरीदी करेगी, क्योंकि प्रकृति की मार और बारदाने की समस्या तो सरकार की जानकारी में थी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं।
हम्म। हम्म।
और जो दो दिन का समय बढ़ाया गया उसमें इन पांच खरीदी केंद्रों को छोड़ दिया गया, जिसमें रिमारी भी शामिल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमें फिर भी उम्मीद थी कि एक दो दिन में आगे बढ़ा दिया जाएगा। ऐसा ना होने पर हमने तहसीलदार जबा और एसडीएम जबा त्योंथर के माध्यम से शासन प्रशासन को सूचना दिया कि हम पीड़ित किसान हैं, हमारी धान खरीदी जाए, लेकिन किसानों की आवाज़ नहीं सुनी गई।
हम्म। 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 हम्म।
और उसी ज्ञापन के परिपालन में और उसी पीड़ा को लेकर के उन किसानों के मैं आज से आमरण अनशन का व्रत लेकर के बैठा हूँ।
हम्म। हम्म। किस तरह से सहयोग मिल रहा है किसानों का, किस तरह से आपका सहयोग मिल रहा है, किसान क्या बोल रहे हैं?
किसान पीड़ित हैं, वो अपनी पीड़ा से नाउम्मीद हो रहे हैं सरकार के इस प्रक्रिया से।
हम्म। हम्म।
उनका हमें पूरी तरह से सहयोग मिल रहा है।
हम्म।
अनशन पर बैठने से पहले एसडीएम त्योंथर, MP बरार व तहसीलदार जवा जवाहर सिंह को एक ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें लिखा गया है कि यहाँ के किसानों की धान आज भी खरीदी केंद्रों में पड़ी हुई है। किसान रात भर भूखे प्यासे व ठंड में धान की रखवाली करने को मजबूर हो रहे हैं तथा प्रशासन द्वारा किसानों के साथ सौतेला व्यवहार किया जा रहा है, जिससे किसानों में Kamalnath सरकार के प्रति आक्रोश है। संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के बीहड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गांव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक,
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल NEWS.